हर हर महादेव सभी को। सो स्वागत है आपका आज के इस नए वीडियो के अंदर और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class tenth maths standard set two का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन का ए पार्ट अपन डिस्कस करेंगे और बाकी का बी पार्ट भी अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो ये जो क्वेश्चन है ये है Arithmetic Progression से, और ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया भी था कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और आया भी सही। तो जो भी स्टूडेंट्स मेरे से कनेक्टेड थे, जिन्होंने मुझे फॉलो किया, जिन्होंने मेरे वीडियोज़ को फॉलो किया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ देखी, उन लोगों को काफ़ी बेनिफिट हुआ है। इन काफ़ी अच्छा फीडबैक भी बच्चों ने मुझे दिया कमेंट के थ्रू और मैसेजेस के थ्रू। तो चलिए ये क्वेश्चन करते हैं अपन। सो इस क्वेश्चन में दिया है, if the sum of first m terms of an A.P. is same as sum of its first n terms and m is not equal to n, then show that sum of its first m plus n terms is zero. तो अपने को दिया ये है कि इसकी, इस A.P. की जो फर्स्ट m terms है ना, उनका सम और इस A.P. की फर्स्ट n terms का जो सम है वो क्या है, सेम है। मतलब अपन ऐसा लिख सकते हैं कि S M is equal to S N, ठीक है। Sum of first m terms is equal to sum of first n terms. तो ये इक्वेशन हो गई अपने पास में, इक्वेशन नंबर वन। फिर अपने को प्रूव ये करना है, to prove, to prove S M plus N term sum is equal to zero, ठीक है। ये अपने को करना है प्रूव। तो अभी अपने को फॉर्मूला पता होना चाहिए एस एन का कि सम का फॉर्मूला होता है सम ऑफ एन टर्म्स, या इसको अपन लिख सकते हैं S N is equal to होता है N by two multiply two A plus N minus one multiply D bracket close, ठीक है। ये होता है sum of first N terms formula. अब अपने को गिवन तो ये है कि S M is equal to S N, okay, और अपने को प्रूव ये करना है कि S M, S M plus N terms sum is equal to zero, okay. तो चलिए ये इक्वेशन को अपन लिख लेते हैं यहाँ पे। सो अकॉर्डिंग टू दिस अपन इसको लिख सकते हैं M upon two multiply two A plus N की जगह पर अपन क्या लेंगे, एम लेंगे, क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स यहाँ पर एम है, तो ये जगह M minus one multiply D and bracket close, ठीक है। यहाँ पे भी ये वाला ब्रैकेट ले लेता हूँ, इज इक्वल टू इधर एस एन ले रहे तो ये जगह N upon two multiply two A plus N minus one multiply D bracket close. अब देखो इधर में भी अपॉन में टू आ रहा है, इधर में भी अपॉन में टू आ रहा है, और ये पूरे से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। फिर इस ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं, पहले अंदर से ब्रैकेट में अंदर के वाला ब्रैकेट ओपन कर लेते हैं, फिर बाहर को ओपन कर लेंगे। तो ये जगह M multiply Two a plus m multiply d हो जाएगा m d minus d bracket close is equal to n multiply two a plus n d minus d bracket close. Now अब इसको इस m को पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये जगह two a m plus m square d minus m d is equal to two a n plus n square d minus n d. ठीक है, अभी इन सभी टर्म्स को अपन क्या करेंगे, इनको इधर लेकर जाएंगे इस तरफ में, ओके, साइड चेंज कर लेंगे। तो ये हो जाएगा टू ए एम और टू एम के साथ में अपन टू ए एन को लिख लेंगे, तो ये इधर प्लस में आ रहे हैं तो इधर आके माइनस होगी तो माइनस टू ए एन। ठीक है, फिर लिखेंगे एम स्क्वायर डी तो प्लस एम स्क्वायर डी और एम स्क्वायर डी के साथ में लिख लेंगे अपन एन स्क्वायर डी को, तो ये जगह माइनस एन स्क्वायर डी। ठीक है, फिर लिखेंगे माइनस एम डी को, फिर माइनस एम डी तो ये इधर आएगा तो ये जाएगा प्लस एन डी और इक्वल टू बच जाएगा ज़ीरो। ओके, नाउ इसका एक पेयर बना लेंगे, इसका एक पेयर बन जाएगा और इसका एक पेयर बन जाएगा, सभी का एक एक पेयर बन जाएगा। ठीक है, तो इनमें से अपन कॉमन ले लेंगे टू ए को, तो यहाँ से टू ए को कॉमन लिया तो इधर बच गया एम माइनस एन। ठीक है, एम माइनस एन प्लस इधर से क्या कॉमन आ रहा है, इधर कॉमन आ रहा है, इधर में अपने को एम माइनस एन रखना है, तो एम माइनस एन तो बच नहीं रहा अभी तो, तो अपन पहले तो डी को कॉमन ले लेते हैं अपन। ठीक है, तो डी को कॉमन ले लिया अपन ने, सो ये हो जाएगा d multiply m square minus n square bracket close. फिर यहाँ से देखो, यहाँ पर अपने को एम माइनस एन इधर में भी और इधर में m square minus n square, तो इसको आइडेंटिटी से बाद में अपन m minus n multiply m plus n बना लेंगे। तो यहाँ पर भी अपने को एम माइनस एन चाहिए होगा, तो अपन क्या करते हैं यहाँ पे माइनस डी को कॉमन लेते हैं ताकि एम माइनस एन बच जाए अपने, तो माइनस डी को कॉमन लिया तो इधर बच जाएगा प्लस एम, ठीक है, उधर जाएगा माइनस, तो minus n is equal to zero. अब यहाँ पे अपन इसको करते हैं अगले पेज पे, इधर में थोड़ा साइड में। ठीक है, तो अपन इसको लिख सकते हैं two a multiply m minus n and d plus d multiply m square minus n इसको लिख सकते हैं अपन आइडेंटिटी से m minus n multiply m plus n bracket close. ठीक है, अब ये अगला वाला जो है मैं नीचे लिख लेता हूँ, यहाँ पे minus d n multiply m minus n is equal to में ज़ीरो। अब पूरी इक्वेशन में एम माइनस एन जो है वो कॉमन आ रहा है, तो एम माइनस एन को कॉमन ले लेते हैं अपन, तो यहाँ पर हो जाएगा two a multiply m, sorry m minus n को कॉमन ले रहे हैं अपन, तो एम माइनस एन कॉमन आ गया, तो यहाँ पर बच गया टू ए प्लस इधर बच गया d multiply m plus n एंड यहाँ पे minus d and is equal to में zero, ठीक है। अब देखो एम माइनस एन जो इस पूरे से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये एम माइनस एन zero तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा और इक्वल टू में आ जाएगा two a plus d multiply, और देखो ये यहाँ पे भी डी आ रहा है मल्टीप्लाई में, यहाँ पे भी डी आ रहा है मल्टीप्लाई के अंदर, तो अपन क्या करते हैं कि इन दोनों में ना डी को कॉमन लेकर लिख देते हैं, तो इधर बच जाएगा एम प्लस एन और यहाँ पर डी कॉमन ले जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन और ये हो जाएगा यहाँ पे डी कॉमन आ गया, तो इसको ले लिया अपन ने ब्रैकेट में और ज़ीरो इक्वल टू में zero divided by m minus n हो जाएगा, तो इक्वल टू में क्या हो जाएगा ये zero हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि two a plus m plus n minus one d multiply d is equal to zero, इसका जो वैल्यू है वो आ गया zero अपने पास में, तो इसको अपन दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू नाम, ठीक है, या जो भी इक्वेशन आपको देना है इसको नाम इक्वेशन दे दीजिए, कुछ ना कुछ इक्वेशन दे दीजिए इसको। अब अपन चलते हैं आगे, ठीक है, ये इक्वेशन को नाम दे दिया अपन ने second equation. Now sum of sum of first m plus n terms, ठीक है। So according to formula, according to formula इसको अपन लिख सकते हैं S m plus n is equal to m plus n divided by two multiply two a plus n, n की वैल्यू क्या है यहाँ पे एम प्लस एन, तो ये m plus n minus one multiply d, ठीक है, ये अपने को फाइंड आउट करना है सम। अब देखिए यहाँ पर टू ए ब्रैकेट में क्या आ रहा है two a plus m plus n minus one multiply d, और यहाँ पर क्या आ रहा है two a plus m plus n minus one multiply d is equal to zero. तो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो अपने पास में ऑलरेडी zero आई हुई है, तो यहाँ पे अपन लिखेंगे from equation two, equation two, two a plus m plus n minus one multiply d is equal to zero, ठीक है। फ्रॉम इक्वेशन टू इसकी जो वैल्यू है वो zero है, तो यहाँ पे अपन लिखेंगे S, S m plus n is equal to m plus n divided by two and इसका वैल्यू zero आ गया तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा zero. तो zero से अगर किसी भी नंबर को अपन मल्टीप्लाई करवाते हैं तो ये क्या जाएगा zero. तो ये अपने पास में आ गया S m plus n is equal to zero, ये सुनो, तो ये हो गया प्रूव्ड। नाउ इसमें से कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो प्लीज़ आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर कोई भी डाउट ना हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों साथ में शेयर कर दीजिए एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much, Har Har Mahadev.